उनके दस हज़ार सब्सक्राइबर है, ठीक है, उसके आसपास है, और हमारे सौ सब्सक्राइबर है। तो हम दोनों के बीच में गैप कितना है, लेकिन फिर भी वो मेरे कमेंट का जवाब देता है, मैं उनके कमेंट के जवाब देता हूँ, और उस उन्होंने मेरी हेल्प भी करी है। यूट्यूब के पूरे यूट्यूब के अंदर एक ही बंदा ऐसा है जो सबको सपोर्ट करता है, मतलब छोटे यूट्यूबर को भी सपोर्ट करता है। उसने मेरी वीडियो अपने कमेंट्री में डाली थी।
सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोगों का फिर से एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर। आज के वीडियो में हम बात करेंगे एक मैडम जी की जो बता रही है कि टेक कैटेगरी को आपको भूल जाना है। टेक कैटेगरी के अंदर कोई भी नया यूट्यूबर वीडियो ना बनाए और कोई भी यूट्यूब चैनल ना बनाए, इस तरह का इनका कहना है। और ये सब क्यों कह रही है, क्या है, और वो बोलते हैं कि अगर आप टेक कैटेगरी के अंदर यूट्यूब चैनल बना देते हैं तो सबसे पहले आपको यूट्यूब से रिलेटेड वीडियोस नहीं डालने हैं, यूट्यूब टिप्स नहीं देने हैं। और उन्होंने खुद ये पहले किया है और वो बोलती है कि यूट्यूब टिप्स आपको नहीं देना है। मैंने भी पहले यूट्यूब टिप्स नहीं दिया था, उसके बाद मैंने कुछ इंस्टाग्राम ये सब के बारे में वीडियो बनाए। उस वीडियो को मेरी आगे जाने के बाद, ट्रेंडिंग में आने के बाद, सर्च में जाने के बाद मैंने फिर यूट्यूब टिप्स के बारे में बताना शुरू किया। वो कहती है कि अगर आपके पास आपकी चैनल के ऊपर सब्सक्राइबर नहीं है, व्यूज़ नहीं है, तो आप लोगों को क्या ज्ञान देंगे? आप अपनी ही चैनल के अंदर आपके वीडियोस के व्यूज़ नहीं है तो आप गुरु कैसे बन सकते हैं? तो देखिए, इसके अंदर कोई ऐसी बात नहीं है कि आप अगर आपकी चैनल के ऊपर ज़्यादा सब्सक्राइबर नहीं है और उससे आपका जो नॉलेज है वो कम नहीं होता है। आपका नॉलेज है, आपके पास नॉलेज है तो आप बता सकते हैं। हालांकि आपकी चैनल नई है लेकिन आप बता सकते हैं कि इस तरह से आप अपनी चैनल को ग्रो कर सकते हैं। आप मेरी चैनल को देखिए, मेरी चैनल के ऊपर पिछले एक महीने के अंदर बीस तीस सब्सक्राइबर बढ़े हैं, तो अस्सी सब्सक्राइबर हुए, ठीक है। जैसे जैसे हमारी फैमिली बड़ी होगी तो उस तरह से हमारे सब्सक्राइबर भी बढ़ेंगे और व्यूज़ भी बढ़ेंगे। यूट्यूब का अल्गोरिदम कुछ इस तरह से वर्क करता है कि जितने ज़्यादा सब्सक्राइबर है, जितने आपके पास जितने सब्सक्राइबर है उतने आपके व्यूज़ तो आने ही है, लेकिन और लोगों तक अगर आपकी वीडियो नहीं पहुंच रही है तो उसको कैसे पहुंचाए उसके बारे में हम बता सकते हैं, ठीक है। तो मैंने कुछ वीडियोस के अंदर बताया है कि आप अपनी वीडियो को कि आप अपनी वीडियो को नए लोगों तक कैसे पहुंचा सकते हैं। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा तो यहाँ आई बटन में आपको मिल जाएगा। तो चलिए मैं उन मैडम जी की बात करता हूँ कि वो क्या बता रही है, तो सुनिए ये क्या बोल रही है।
जी जी।
ओके, और कुछ आपके तरफ से वैसा टिप्स इसके अलावा भी जो यूट्यूबर्स को नहीं पता है, बहुत सारे यूट्यूबर्स तो ऐसे टेक में अलग अलग तरह का वीडियो बनाते हैं, लेकिन कुछ वैसा
यहाँ पर देखिए आपको दिख रहा होगा मैडम जी का चेहरा।
टिप्स छोटे यूट्यूबर्स के लिए जो शायद इनको ना पता हो, जो शायद मुझे ना पता हो और जो शायद आपको पता हो।
हम्म देखिए, मैं सबसे पहले तो आपको बता दूं, जैसे आजकल क्या हो गया, आजकल टेक कैटेगरी के चैनल खोलना एक ट्रेंड बन चुका है। मतलब जो भी यूट्यूब पे आता है टेक कैटेगरी की वीडियोस देख लेता है तो टेक कैटेगरी का ही चैनल ओपन कर लेता है। जैसे सोचता है हम ये वीडियो देख रहे हैं, इसी को कॉपी करके हम भी वीडियो बनाएंगे तो हम भी टेक के ज्ञानी बन जाएंगे। तो सबसे बड़ी मिस्टेक तो उसकी यही होती है जो भी नया क्रिएटर आता है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, आपको कभी भी यूट्यूब टिप्स स्टार्टिंग से देने ही नहीं है, क्योंकि आप अगर आपके चैनल पर खुद व्यूज नहीं आ रहा है, आपके चैनल पर खुद सब्सक्राइबर नहीं है, आपका खुद चार हजार घंटे का वॉच टाइम पूरा नहीं है, आप दूसरों को क्या ज्ञान दोगे? आप खुद ही बताओ। आपको क्या करना है, पहले आपको कुछ ऐसे
आप खुद क्या ज्ञान दोगे, आपके पास सब्सक्राइबर नहीं है, ये नहीं है वो, लेकिन आपके पास ज्ञान है। ऐसा नहीं है कि आपके पास ज्ञान नहीं है, ज्ञान है तो बांटना शुरू करो। और यूट्यूब टिप्स पहले नहीं देनी है तो मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। उन्होंने ये देखिए यहाँ पर, पहले मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लेता हूँ, उसके बाद मैं आपसे ये देखिए हमारा स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन हो चुका है। और अब मैं आपको बताता हूँ वो क्या बताना चाहती है मैडम जी। ठीक है, इन्होंने बताया कि मैं पहले यूट्यूब टिप्स नहीं देती थी और पहले मैंने ये सब किया वो सब किया। ठीक है, तो ये हमारा उनका सबसे लास्ट वाला वीडियो है। चलिए दो साल पहले का वीडियो हम देख लेते हैं, उनका लास्ट वाला वीडियो कौन सा है। तो ये देखिए यहाँ पर उन्होंने बताया मनोज डे ने इस लड़की को किया प्रमोट। ठीक है, तो ठीक है कोई बात नहीं। यहाँ पर है यूट्यूब पर प्रोफाइल पिक्चर कैसे लगाए, तो ये तो यूट्यूब टिप्स ही हो गई। हंड्रेड सब्सक्राइबर पर यूट्यूब से क्या मिलता है, ठीक है, सब्सक्राइबर हाइड कैसे करें, बार बार वीडियो की कैटेगरी की चेंज करने से क्या होगा, सब्सक्राइबर हाइड कैसे करें, स्पॉन्सरशिप क्या होता है, शॉर्ट अपडेट बकवास। तो इस वीडियो के अंदर उन्होंने बताया कि आप यूट्यूब के आप यूट्यूब के टिप्स नहीं देंगे सबसे पहले और यूट्यूब के टिप्स बाद में देंगे आपकी चैनल जब ग्रो हो जाए तब। तो यहाँ पर देखिए उनके यूट्यूब के ही वीडियो है सारे और वो बता रही है कि यूट्यूब के वीडियोस अपलोड मत कीजिए। ठीक, क्या आप भी फॉर सब फॉर सब करते हैं या फिर इन्होंने बहुत सारे ऐसे वीडियोस बनाए हैं जो आ, इसी के ऊपर है। और इनका एक वीडियो चल चुका है इंस्टाग्राम का, how to set fingerprint lock on Instagram, Instagram के अंदर फिंगरप्रिंट लॉक कैसे करें। तो शायद इसी के बारे में वो बता रही थी कि इंस्टाग्राम का वीडियो उनका चल चुका है, लेकिन उनका वीडियो चलने से हमारे यूट्यूब के अंदर क्या होता है आपको मैं बताता हूँ कि यूट्यूब के अंदर बहुत सारे लोग काम करते हैं। सभी के चैनल के अंदर हर एक video viral नहीं होता है। किसी के अंदर कोई भी एक वीडियो वायरल होता है, उसके बाद उसकी चैनल ग्रो हो जाती है। तो ऐसा नहीं है कि आप यूट्यूब टिप्स के बारे में बता रहे हैं और इंस्टाग्राम का वीडियो डाल दिया तो वो वायरल हो गया, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप सर्चेबल टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाते हैं तो वो वीडियो आपकी वायरल होने की संभावना ज़्यादा होती है। आपको देखना है कि यूट्यूब के अंदर ज़्यादा सर्च क्या होता है, जो भी ज़्यादा सर्च आता है उसी के ऊपर दो तीन वीडियो, चार पाँच वीडियो, सात वीडियो, दस वीडियो बना दीजिए। उसी एक टॉपिक के ऊपर दस वीडियो अगर आप बना देते हैं तो उसके अंदर से कोई भी एक वीडियो वायरल हो सकती है। अगर वहाँ पर नहीं होता तो और भी सर्चेबल टॉपिक ढूंढिए और वहाँ से भी आप ट्रैफिक ला सकते हैं अपने यूट्यूब चैनल के अंदर। मैंने एक वीडियो बनाया था, यहाँ आई बटन में मिलेगा कि आपको सर्चेबल टॉपिक कहाँ से मिलेंगे, कि जो लोग सर्च करते हैं और वो सर्चेबल जो कीवर्ड है वो कीवर्ड आपको कहाँ से मिलेगा, उन सब के बारे में मैंने इस वीडियो के अंदर बताया है। आप उस वीडियो को जाकर देख सकते हैं। और इन मैडम जी ने जो बताया तो ठीक है, उन्होंने अपनी तरह से बताया है, लेकिन मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप यूट्यूब के ऊपर टिप्स देते हैं तो कोई गलत बात नहीं है, आपको देना चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ आपको रेगुलर होना चाहिए। अगर आप हर दिन एक वीडियो अपलोड करते हैं तो हर दिन एक वीडियो अपलोड करनी ही चाहिए। हालांकि मैं पिछले एक हफ्ते के अंदर ये दूसरी वीडियो होगी, क्योंकि मेरा काम कुछ इस तरह का है। मैं वेडिंग फोटोग्राफर हूँ और सिनेमैटिक वीडियो बनाता हूँ और वहाँ जाने की वजह से टाइम ही नहीं मिला है। आपको पता है कि मेरी आवाज़ भी कुछ बदली लग रही होगी, तो टाइम नहीं मिला इसलिए वीडियो नहीं बन सकी, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ। अभी देखिए कितने बजे हैं, मैं आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। गूगल में सर्च करते हैं इंडियन टाइम। यहाँ पर देखिए अभी कितने बजे हैं। मैं इतने बजे इस वीडियो को शूट कर रहा हूँ और इस वीडियो को शूट करने के बाद चलिए मैं आपको यहाँ रिकॉर्डिंग में दिखा देता हूँ, आपको दिख जाएगा कि इतने बजे मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ। अभी आया हूँ, एक घंटे पहले घर पे आया हूँ और वीडियो बनाना शुरू किया है। तो आप लोगों को वीडियो इसलिए नहीं दे सकता क्योंकि मैं बाहर ही रहता हूँ ज़्यादातर, और बाहर वीडियो बनाने का कोई मतलब नहीं होता, काहे कि वहाँ पर शोर बकोर ज़्यादा होता है। तो सब मिलाकर आपको बात यही करनी है कि मैं आपको बताऊँगा कि मैंने जिससे सीखा है कि डेली एक वीडियो अपलोड करना है, वो है रोहित स्टफ। यूट्यूब के पूरे यूट्यूब के अंदर एक ही बंदा ऐसा है जो सबको सपोर्ट करता है, मतलब छोटे यूट्यूबर को भी सपोर्ट करता है। उसने मेरी वीडियो अपने कमेंट्री में डाली थी, वरना उसको मुझसे क्या लेन देन होगा जो वो मेरी वीडियो अपने कम्युनिटी टैब में डालेगा, ठीक है। तो वहाँ पर मेरे व्यूज़ भी अच्छे आए हैं और उन्होंने मेरी वीडियो के ऊपर कमेंट भी करते हैं मेरी वीडियो में और मेरे कमेंट के जवाब भी देते हैं। मैं उनको कमेंट करता हूँ तो उसका जवाब भी मुझे मिलता है। तो इस तरह का यूट्यूबर एक होना चाहिए, हम सब साथ में मिलकर आगे बढ़ सकते हैं। और इन मैडम जी ने बोला कि यूट्यूब की टिप्स का आपको चैनल बनाना ही नहीं चाहिए, तो मैं ऐसा नहीं कहता हूँ। कोई भी कैटेगरी के अंदर अगर आप वीडियो बनाते हैं तो आपकी वीडियो चलेगी, लेकिन आपको रेगुलरिटी बनाए रखनी है। तो रेगुलर रहिए तभी आपकी चैनल ग्रो हो सकती है। ये जो रोहित स्टफ है, उन्होंने बहुत टाइम से वीडियो बना रहे हैं और उनकी वीडियो के ऊपर व्यूज़ अभी भी नहीं आ रहे। आप देखिए उनकी वीडियो जाकर, उनकी वीडियो की लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में और यहाँ पर आई बटन में भी आपको मिल जाएगा और मेरे कमेंट बॉक्स में भी आपको एक पिन कमेंट मिल जाएगा, वहाँ पर भी आप जाकर देख सकते हैं कि वो बहुत मेहनत कर रहा है और उसके वीडियो के ऊपर व्यूज़ ज़्यादा नहीं आ रहे। उनके दस हज़ार सब्सक्राइबर है, ठीक है, उसके आसपास है, और हमारे सौ सब्सक्राइबर है। तो हम दोनों के बीच में गैप कितना है, लेकिन फिर भी वो मेरे कमेंट का जवाब देता है, मैं उनके कमेंट के जवाब देता हूँ और उस उन्होंने मेरी हेल्प भी करी है। और आगे भी हम भी सबकी हेल्प करना चाहते हैं। अगर आप लोग हमारी हेल्प करते हैं तो हम भी आप लोगों की हेल्प करना चाहते हैं। अगर किसी को भी कोई भी हेल्प की ज़रूरत है तो कमेंट कर सकता है। तो चलिए मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।